जय माता दी दोस्तों, मैं Reetu Shukla आपका अपनी रसोई में स्वागत करती हूँ। आज मैं इस गुथे हुए आटे से इतनी टेस्टी नाश्ता रेसिपी लेकर आई हूँ कि आज से पहले आपने नहीं खाया होगा। ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है, तो आप अपने बच्चे को लंच बॉक्स में दीजिए या फिर घर में नाश्ते में बनाइए, सबको बहुत पसंद आएगी। इसमें मैंने थोड़ी सी चाउमीन डाली है, अगर आपको ना पसंद हो तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, केवल वेजिटेबल्स के साथ इसे बना सकते हैं। इसमें मैंने प्याज, गाजर, बंद गोभी और मटर डाली है। इसमें बहुत हल्के से मसाले हैं और इतनी टेस्टी चटपटी नाश्ता रेसिपी है कि आप एक बार ज़रूरी से बनाकर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। ये मैंने इसमें चिली फ्लेक्स डाले हैं, कुटी हुई लाल मिर्च आप डाल दीजिएगा। ये ऑरिगेनो है, इसे आप प्लीज़ अगर आपके पास हो तो ज़रूर से डालिएगा, इससे इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा आता है। अब हम इसमें नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार और ये मैंने सोया सॉस डाली है इसमें। बस अब इसी मसाले के साथ बनाएंगे और इतना टेस्टी चटपटा बनकर तैयार होगा कि आप कहिएगा कि आपने कैसे बनाया। आपको अच्छी तरीके से इसे मिलाना है। ये देखिए मैं किस तरीके से मिला रही हूँ। ये मसाला भी बहुत टेस्टी देखने में लग रहा है दोस्तों और खाने में भी बहुत ही यम्मी था, तो आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस तरीके से। और इसमें जो सबसे ज़रूरी चीज़ है वो चीनी। ये जो मैं थोड़ी सी चीनी डाल रही हूँ, आप इसे जब तक नहीं डालिएगा तब तक इस मसाले का टेस्ट बिल्कुल नहीं आएगा। ये मैंने एक रोटी जितनी बड़ी लोई की बनाते हैं आप उतनी बड़ी लोई मैंने काटी है। ये मैं रोटी की तरह बेलूँगी। अब हम इसमें थोड़ा सा तेल लगा देंगे, बस 2-4 बूंदी तेल डालने हैं। अब इसमें हम अपने मसाले को डालेंगे। दोस्तों जब मैं इसे बनाकर खाई हूँ तो इतना कुरकुरा और इतना करारा बना था, इतना टेस्टी बना था कि आपको बाज़ार वाले रोल की याद आ जाएगी। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे बताइएगा कि आपको कैसी लगी। मुझे तो बहुत टेस्टी लगी थी। दोस्तों हमारे चैनल पे और भी बहुत सारे वीडियो हैं, तो प्लीज़ एक बार जाकर ज़रूर चेक कीजिएगा। और अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक सब्सक्राइब करें, कमेंट करना ना भूलें। देखिए दोस्तों इस तरीके से आपको काटना, आप अपनी पसंद की किसी भी डिज़ाइन में बना सकते हैं। मैंने इस तरीके से बनाया है। अब मैं इसे मोड़ के इस तरीके से गोल कर दूंगी, आप चाहे तो इसे लंबा खड़ा भी रख सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, और ये जो बीच से कट है ना वो इतने करारे हो जाते हैं कि बस बहुत ही टेस्टी लगता है। आप इस तरीके से कट करके ही बनाइएगा। इसी तरीके से हम दूसरे रोल को भी तैयार कर लेंगे। इस तरीके से दोस्तों देखिए हम दूसरे रोल को भी तैयार कर रहे हैं। उसी तरीके से कट लगाना है हमें। दोस्तों ये तो अपना पसंद होता है, आप किसी भी शेप में बना सकते हैं, पर इस तरीके से बनाइएगा तो ये अंदर तक अच्छी तरीके से पक जाते हैं और बहुत ही करारे बनकर तैयार होते हैं। और ये बहुत हेल्दी डिश है दोस्तों। मैंने चाउमीन डाली क्योंकि मुझे चाउमीन का टेस्ट अच्छा लगता है। अगर आपको चाउमीन ना पसंद हो तो बस आप सब्जियों को डाल के बनाइएगा। और ये जो सब्जियां निकली निकली आपको लग रही हैं, ये बिल्कुल भी कढ़ाई में नहीं जाएगी, मैं आपको लास्ट में दिखाऊंगी। ये बिल्कुल अच्छी तरीके से पककर तैयार होगी और आप जब इसे खाएंगे तो बताइएगा कि आपको कैसी लगी थी ये। ये देखिए दोस्तों, अब हम कढ़ाई चढ़ा देंगे गैस पे अपने। ये देखिए दोस्तों मैंने तेल डाल दिया है इसमें, आप अपने पसंद के किसी भी तेल में इसे बना सकते हैं।
ये देखिए दोस्तों, हमारा तेल गर्म हो रहा है। अब हम इसमें डाल देंगे। ये देखिए दोस्तों, मैंने इस तरीके से डाल दिया है। अब हम इसे मीडियम आंच में, बहुत धीरे आंच नहीं रखनी है, मीडियम आंच में इसे अच्छी तरीके से बिल्कुल गोल्डन ब्राउन करेंगे ताकि ये बहुत ही करारे बनकर तैयार हो। और हम इसे उस, इसके ऊपर पलटे से तेल डालते रहेंगे, तब जाके ये अच्छी तरीके से पकेगा। क्योंकि मैंने बहुत ज़्यादा तेल नहीं डाला है दोस्तों, क्योंकि फिर तेल बाद में बर्बाद हो जाता है, तो मैंने हिसाब से डाला है। अगर आप चाहें तो इसे बहुत अच्छी तरीके से डीप फ्राई भी कर सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, इस तरीके से आपको बिल्कुल गोल्डन ब्राउन करके इसे तैयार करना है। अब मैं इसे निकाल रही हूँ प्लेट में। दोस्तों, जब मैंने इसे बनाकर खाया तो मुझे तो यकीन ही नहीं हो रहा था कि ये नॉर्मल से आटे से बना हुआ है, जिसमें मैंने कुछ भी नहीं मिलाया है और बिल्कुल नॉर्मल से मसालों के साथ में, और इतनी टेस्टी रेसिपी बनकर तैयार हुई थी कि आप एक बार ट्राई कीजिएगा, तभी आपको पता चलेगी। ये देखिए दोस्तों, ये मैंने इमली और सौंठ की घर में चटनी बनाई है। इस चटनी के साथ में मैंने सर्व किया था, तो बहुत ही खट्टा मीठा सा टेस्ट आ रहा था इसका। ये देखिए दोस्तों, ये नाश्ता हमारा बनकर तैयार है और कितना टेस्टी लग रहा है देखने से, बिल्कुल करारा लग रहा है। मैं आपको दिखा रही हूँ इसे सामने से, देखिए आप। और इसके जो ये कट है, इसकी वजह से दोस्तों ये बहुत ही अंदर तक करारा हुआ है। बिल्कुल दुकान वाले रोल की याद आ रही थी इसके मसाले की फीलिंग्स में। ये देखिए दोस्तों, मैं तोड़कर दिखा रही हूँ आपको। इसे देखकर आपके मुंह में पानी आ जाएगा, इतना टेस्टी बना है। दोस्तों, हमारे चैनल में बहुत सारे वीडियो, प्लीज़ जाकर देखिएगा। स्वस्थ रहे, मस्त रहे, अपना ध्यान रखें। जय।